हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम करेंगे sample question paper four I T four zero two के लिए। इससे पहले हम तीन सैंपल पेपर्स कर चुके हैं। तीन सैंपल पेपर्स इससे पहले हम कर चुके हैं और तीन नहीं चार समझ लीजिए, क्योंकि एक सी बी एस ई ने जो सैंपल पेपर लॉन्च किया था वो भी हम कर चुके हैं और तीन एक्स्ट्रा, तो हमने चार सैंपल पेपर अब तक कर लिए हैं और ये पाँचवा है। ठीक है, तो ये पाँचवा सैंपल पेपर आज हम करने जा रहे हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। I T four zero two के लिए ये सैंपल पेपर है। ठीक है, I T four zero two. मुझे लिखने में थोड़ा टाइम लगता है तो इसे थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा। हाँ, तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम टाइम दिया हुआ है टू आवर्स, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि हम इसे थर्टी मिनट्स में कंप्लीट कर दें। अब मुझे थर्टी मिनट ऐसे इसलिए लगेंगी क्योंकि मैं लिखूंगा नहीं, आपको एग्ज़ाम में लिखना है, इसलिए आपको टाइम दिया है टू आवर्स। ठीक है, लेकिन मैं आपको समझाऊंगा, आपको वहाँ एग्ज़ाम में किसी को समझाना नहीं है, तो वही है, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। एग्ज़ाम आसान आता है आईटी का। ठीक है, तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन वगैरह आप, अ, वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हो। चलिए, dash is ability of a person to do things that need to be done without someone और समथिंग इन्फ्लुएंसिंग अस। तो मतलब अगर हम अपने आप ही कुछ करने लगे अपने भविष्य के बारे में सोच के, तो वो क्या होगा, मतलब कोई हमें इन्फ्लुएंस नहीं कर रहा है उसके बारे में, अपने आप कर रहे हैं, तो वो होता है सेल्फ मोटिवेशन। अपने आप मोटिवेट होके हम कुछ कर रहे हैं। ठीक है, चलिए एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से पांच क्वेश्चन है, यहाँ पे चार करने हैं, एग्जाम में छः आएंगे, छः में से चार करने होंगे। ठीक है, which of the following is the person और organisation to whom the message send. भाई जिसको आप मैसेज भेज रहे हो उसे क्या कहते हैं? रिसीवर। रिसीवर को मैसेज भेजा जाता है, to whom the message is sent. <coughs> Okay, dash is a set of activities performed by the entrepreneur. Entrepreneur जो एक्टिविटीज परफॉर्म करता है उनके सेट को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम एंटरप्रेन्योरशिप। ये dash is one independent clause that has subject and a verb and expresses a complete thought. ऐसा इंडिपेंडेंट क्लॉज जिसमें एक सब्जेक्ट होता है, एक वर्ब होती है और वो एक्सप्रेस करता है कंप्लीट थॉट। अगर आपने हिंदी में पढ़े होंगे ये रचना के आधार पर वाक्य भेद, ठीक है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, तो वो सरल वाक्य होता है, ये सिंपल सेंटेंस कहते हैं उसे इंग्लिश में। ठीक है, अब ये होमवर्क क्वेश्चन है, इसलिए इसे मैं इसलिए देता हूँ क्योंकि आपका रिस्पॉन्स बिल्कुल भी अच्छा नहीं आ रहा है। मुझे पता चले कि आप वीडियो देखते भी हो पूरी कि नहीं देखते, इसलिए मैंने होमवर्क क्वेश्चन दिया है और बहुत कम लोग आंसर करते हैं। इसका मतलब है आप वीडियो देखते ही नहीं हो पूरी। तो भाई वीडियो को पूरी देखो, हो सकता है आप एमसीक्यू करके छोड़ देते हो। नहीं भाई, ऐसी बात नहीं है, एग्जाम तो आपका पूरा आना है पचास, पचास मार्क्स का। तो होमवर्क क्वेश्चन को जरूर किया करें, कमेंट में आंसर जरूर किया करें, तभी मुझे पता चलेगा कि आप वीडियो पूरी देख रहे हो। तो यहाँ पे बताना है आपको shortcut key for run dialogue, जो आपका रन डायलॉग होता है उसकी शॉर्टकट की क्या होती है।
रन क्या होता है कि जब हम इनमें से कोई भी शॉर्टकट की है इसका आंसर, तो जो इसका आंसर है जब हम उस शॉर्टकट की को दबाते हैं तो रन डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। उसमें हम किसी सॉफ्टवेयर का जब हम नाम एंटर करेंगे, उसमें किसी भी सॉफ्टवेयर का नाम जब हम लिखेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो हम उस सॉफ्टवेयर पे पहुँच जाएंगे, सॉफ्टवेयर या फिर किसी भी फाइल का नाम, ठीक है। यहाँ पे अब शुरू होते हैं सब्जेक्ट स्पेसिफिक स्किल्स के एमसीक्यूज। देखिए, dash styles are used to format graphic and text frames including wrapping type, borders, background. और कौन सी स्टाइल होती हैं जिनमें हम ग्राफिक टेक्स्ट और फ्रेम्स को फॉर्मेट करते हैं, रैप करते हैं, टेक्स्ट रैपिंग वगैरह और बॉर्डर्स वगैरह, बैकग्राउंड और कॉलम वगैरह को हम चेक करते हैं या फिर मॉडिफाई करते हैं या फिर फॉर्मेट करते हैं। तो यहाँ पे ये फ्रेम स्टाइल्स हम यूज़ इन सब कामों के लिए करते हैं। Next question, which of the following which feature of Open Writer is used to create watermark? Watermark बनाने के लिए कौन सा फीचर यूज होता है? तो यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी जो फीचर है, एक मिनट सॉरी, ट्रांसपेरेंसी जो एक फीचर है ओपन ऑफिस राइटर का, उसका हम यूज़ करते हैं वाटरमार्क क्रिएट करने के लिए। Transparency is the correct answer. Okay, थोड़ा जुकाम हो रहा है तो बोलने में प्रॉब्लम हो रही है, मैनेज करना। ट्रांसपेरेंसी में क्या होता है कि मेरा कोई इमेज है तो इसको मैं इसको मैं ट्रांसपेरेंट करता जाऊँ। इसका कलर पहले डार्क था, मैं इसको लाइट करता जाऊँ, लाइट करता जाऊँ और इसके पार से मुझे टेक्स्ट भी दिखाई दे, इतना मैंने लाइट कर दिया तो ये क्या हो गया, वाटरमार्क क्रिएट हो गया। Gaurav wants to insert his company logo at the top of every page. ये शायद सीबीएसई सैंपल पर लॉन्च किया है, उसमें भी है ये क्वेश्चन। जो गौरव है एक लड़का, सीबीएसई के सैंपल पेपर में नाम अलग है, गौरव एक लड़का है, वो अपने कंपनी का लोगो लगाना चाहता है अपने हर एक पेज के टॉप पे, अपने डॉक्यूमेंट पे, तो वो कौन सा ऑप्शन यूज़ करे, तो हेडर ऑप्शन का वो यूज़ करेगा। वैसे सिलेबस में नहीं है, सैंपल पेपर में दिया हुआ तो मैंने यहाँ पे दे दिया। हेडर जो है वो शायद सिलेबस में नहीं है। <clears throat> In table of contents the hashtag button represent, जो हैशटैग बटन होता है वो शायद, एक मिनट मैं चेक करता हूँ, अगर आपको मैं मैं गलत आंसर क्यों बताऊँ आपको, मैं भूल गया हूँ खुद के हैशटैग बटन क्या रिप्रेजेंट करता है, तो मैं आपको गलत बताया क्या करूँगा। हाँ तो भाई मैंने थोड़ी सी चीटिंग की है यहाँ पे। चीटिंग क्या की है, मैंने आंसर देख लिया चुपके से, मैं थोड़ा भूल गया था, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे इसका आंसर है पेज नंबर। पेज नंबर क्या होता है, मतलब हैशटैग बटन जो होता है वो पेज नंबर को रिप्रेजेंट करता है। किसके अंदर, टेबल ऑफ कंटेंट। जब हम टेबल ऑफ कंटेंट्स क्रिएट करते हैं तो हैशटैग बटन जो होता है वो पेज नंबर को रिप्रेजेंट करता है। Next question, a dash is a quick way to take a list of people's mailing addresses and generate labels और envelopes with the addresses for a different person on each label और एनवेलप। यहाँ पे देखिए, मान लीजिए मेरे पास कोई लेटर है, ये क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है समझिए। मेरे पास कोई लेटर है, उसमें मैं जो मेरा एनवेलप है उस पर हर एक एनवेलप पे अलग अलग पर्सन का नाम लिखूँ। भाई ऐसा तो है नहीं मैं अब एक लेटर को एक ही आदमी के पास भेजूँगा। हाँ मुझे बहुत सारे लेटर है मेरे पास, उन सबको एक ही आदमी के पास थोड़ी भेजूँगा, तो बहुत सारे लोगों के पास भेजूँगा, तो उनमें मैं अलग अलग एड्रेसेस डाल दूँ। उसके लिए मैं किसका यूज़ करूँगा? उसके लिए करूँगा मैं मेल मर्ज का यूज़। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे फिर से एमसीक्यूज है। Dash is essentially a saved set of values of your calculation. हमारी जो भी कैलकुलेशन है उनका सेव्ड सेट क्या कहलाता है? तो मैंने जब आपको पढ़ाया था ये सिनेरियोज, तो मैंने आपको बताया था कि जो हमारा सिनेरियोज होता है वो सेव्ड सीक्वेंस होता है, सेव्ड सीक्वेंस या फिर सेव्ड सेट होता है किसका, हमारी वैल्यूज़ का, जो भी हमने कैलकुलेशन की है उनका सेव्ड सेट क्या होता है, सिनेरियो। ठीक है, what if scenarios याद आया कुछ? This is specifically design to minimize और maximize the result according to set of rules that you define in a spreadsheet. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मतलब कौन सा ऑप्शन है जो डिजाइन किया जाता है मिनिमाइज करने के लिए या फिर मैक्सिमाइज करने के लिए रिजल्ट को according to set of rules that define in a spreadsheet. मतलब देखिए, हम अपने रिजल्ट को मिनिमाइज या फिर मैक्सिमाइज करना चाहते हैं और वैल्यू डाल के अपनी खुद की, मतलब हम आंसर नहीं, एक मिनट, हाँ मैं आंसर चेंज कर दूं और आंसर डाल के देखूं कि कौन सी वैल्यू होगी जिसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा या फिर ऐड करूंगा, जो कुछ भी कैलकुलेट करके मेरा ये आंसर आए। देखिए मैं एग्जांपल देके बताता हूँ, one plus two is equal to three, तो सबको पता होगा, one plus two is equal to three. अब मैं यहाँ पे अगर फोर रख दूँ, थ्री की जगह मैं यहाँ पे अगर फोर पुट करूँ तो यहाँ पे वन की जगह क्या आएगा, टू आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? लेकिन अगर बड़ी कैलकुलेशन हो तो, अगर यहाँ पे प्लस ना हो, मल्टीप्लाई डिवाइड हो तो, तो मैं यहाँ पे स्प्रेडशीट में क्या करूँगा, क्या करूँगा मैं, मैं सॉल्वर का यूज़ करूँगा। सॉल्वर का यूज़ करके मैं अपने रिजल्ट को मिनिमाइज मैक्सिमाइज कुछ भी कर सकता हूँ, जो भी मैं, मुझे वैल्यूज़ चाहिए रिजल्ट की। ठीक है, तो इसका आंसर है solver. Next question, which of this is not a part of reference worksheet. जो हम वर्कशीट को रेफरेंस करते हैं उनका कौन सा, ये इनमें से कौन सा उसका पार्ट है? Which of this is a part, इनमें से कौन सा रेफरेंसिंग वर्कशीट का एक पार्ट है? File path and file name, sheet name, cell, भाई ऑल ऑफ these है, ये तीनों ही वर्कशीट को रेफरेंस करने के पार्ट्स हैं। देखिए, in the cell in which changes are made in a shared workbook, अगर कोई वर्कबुक आपने शेयर की अपने दोस्त के साथ, शेयर, शेयरिंग वर्कशीट डाटा आपने एक सेशन पढ़ा होगा, शायद ये इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट का सेशन नंबर थ्री था, शेयरिंग वर्कशीट डाटा। तो जब हम वर्कशीट को शेयर करते हैं या फिर अपनी वर्कबुक को शेयर करते हैं तो उसमें जो सेल है जिसमें हमने चेंजेस किए हैं, जिस सेल में मैंने कुछ चेंज किया है उसमें किस कलर का बॉर्डर क्रिएट हो जाता है, तो आपको पता चल गया होगा अब तक जो समझदार हैं कि रेड कलर का बॉर्डर उसमें क्रिएट हो जाता है अपने आप।
चलिए फिर से मैंने ब्लू कलर ऑप्ट किया। देखिए macro sub menu is available in which menu. जो आपकी मैक्रो सब मेनू होती है वो किस मेनू के अंदर आपको मिलेगी बताइए? टूल्स में, टूल्स में आपको मैक्रो का ऑप्शन मिल जाता है। एक और कंफर्म कर लें, यस ओके। टूल्स वाले मेनू में आपको मैक्रो की सब मेनू मिलेगी। मेनू सब मेनू नहीं पता क्या? देखिए जब मेनू बार आपका होता है यहाँ पे, इसमें होता है home, insert, tools, format, insert, view, ये सब होते हैं। यहाँ पे एक टूल्स का ऑप्शन होता है, यहाँ पे टूल मेनू होता है, इसके अंदर आपको बहुत सारी सब मेनू मिलेंगी। तो यहाँ पे एक मैक्रो नाम की सब मेनू होती है, उसमें आता है रिकॉर्ड मैक्रो वगैरह का। तो ये मे-, मेनू और सब मेनू का फंडा था। समझ में आ गया? चलिए नहीं समझ में आया तो कमेंट कर दीजिए। Which of these is the advantage of database? Database का एडवांटेज इनमें से कौन सा है? रिड्यूसेस डाटा रिडंडेंसी है, शेयरिंग ऑफ डाटा बिल्कुल है, बैकअप एंड रिकवरी ये भी है। तो ऑल ऑफ these इसका आंसर है। मैंने इन पे वैसे ही टिक कर दिया है, एग्जाम में आप तीनों पे मत करके आना टिक, केवल इस पे टिक करके आना। How many tables can a flat file database management system have? अब कहोगे ये क्या आ गया flat file database management system. देखिए हमने यहाँ पे दो तरह के डाटाबेस पढ़ने थे, हमने एक ही टाइप का डाटाबेस पढ़ा है, मतलब हमारे सिलेबस में एक ही टाइप का डाटाबेस है, लेकिन फ्लैट फाइल के बारे में वन लाइन की डाटा, अ, डेफिनेशन दे रखी है। Flat file database management system के बारे में हमें एक लाइन की डेफिनेशन हमारी बुक में दे रखी है। क्या है कि उसमें एक ही टेबल हो सकती है, और रिलेशनल, अ, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में मैनी बहुत सारी टेबल्स हो, हो सकती हैं। तो यहाँ पे flat file database management system में वन टेबल ही हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Dash is a set of data values for a particular sample type, one for each row of table. मतलब हर एक रो रो के लिए ऐसी data value, set of data values, मतलब यहाँ पे आपके रोज हैं, इनके लिए एक सेट ऑफ डाटा वैल्यूज, ये इसे क्या कहते हैं बताइए? इसे हम कॉलम तो कहते ही कहते हैं, इसे हम फील्ड भी कहते हैं और एट्रीब्यूट भी कहते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? All of these, all of these is the correct answer of this question. Next question is a dash refers to association और connection between two और मोर टेबल्स। मैं दो या फिर दो से ज़्यादा टेबल्स के बीच में जो रिलेशनशिप होती है या फिर एसोसिएशन या फिर कनेक्शन जो होता है दो, दो से ज़्यादा टेबल्स के बीच में, उसे हम क्या कहते हैं बताइए? हाँ जी, तो इसका आंसर है रिलेशनशिप। जो हमारी रिलेशनशिप होती है वो क्या है? दो या दो से ज़्यादा टेबल्स के बीच का एसोसिएशन या फिर कनेक्शन। मैं यहाँ पे टाइम देख रहा हूँ, हमें बहुत सारा टाइम हो गया है, बारह मिनट हो चुकी है हमें, और आधे घंटे में हमें पूरा सैम्पल पेपर सॉल्व करना है। तो देखिए क-, होता है कि नहीं होता।
ठीक है। और रेफरेंशियल इंटीग्रिटी आप सोच रहे होंगे तो रेफरेंशियल इंटीग्रिटी अलग चीज़ है, सेट ऑफ रूल्स वगैरह होता है रेफरेंशियल इंटीग्रिटी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बहुत देर हो गई, पता नहीं क्या गड़बड़ हो गई थी। चलिए, dash is the most commonly use data manipulation language. इनमें से कौन सा most commonly used data manipulation language है? एक मिनट, डीएमएल कमांड, मतलब इनमें से कौन सी है जो कि most commonly used DML command है? कमांड समझते हो, हम क्वेरी वगैरह डालते हैं ना, वही। तो सेलेक्ट है जो कि मोस्ट कॉमनली यूज्ड है। हम हमारे क्वेश्चन में बहुत मोस्ट कॉमनली जो क्वेश्चन आते हैं वो सेलेक्ट कमांड के आते हैं कि आपको ये सेलेक्ट करना है तो कमांड लिखिए, डीएमएल कमांड लिखिए सब सेलेक्ट करने के लिए। एक मिनट में आपको लास्ट वाला क्वेश्चन दिखाता हूँ, वो भी मैंने ऐसे ही बनाया है। देखिए ये क्वेश्चन है और यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, select all the non medical, list the names that. List का भी यही है, सेलेक्ट, लिस्ट मतलब भी सेलेक्ट ही है, तो सेलेक्ट ही करना है आपको। आंसर्स भी देखिए, पहला क्वेश्चन का तो क्रिएट था, क्रिएट टेबल था, ये तो क्रिएट कमांड हो गई, ठीक है। यहाँ दूसरे वाले में ये भी सेलेक्ट, ये भी सेलेक्ट, दोनों पार्ट सेलेक्ट किए तो इसमें दो नंबर का तो अब सेलेक्ट सेलेक्ट का ही आया है, ठीक है। तो सेलेक्ट जो है ना वो most commonly use DML command है। The entries of blog are also known as, जो आप ब्लॉग में जो एंट्री करते हो उनको क्या कहते हैं? पोस्ट कहते हैं। ट्वीट तो ट्विटर पे होता है, ट्वीट तो ट्विटर पे होता है, और स्टेटमेंट, स्टेटमेंट तो पता नहीं कहाँ होता है, फेसबुक पे होता है, फेसबुक पे तो नहीं होता, फेसबुक पे भी पोस्ट ही होती है, Instagram पे भी पोस्ट ही होती है, स्टोरी भी होती है, लेकिन स्टेटमेंट तो शायद ही कहीं होता होगा। The initial और first page of a website, home page, सभी बत-, अ, सबको बताया ये तो home page. Dash provide inter, internet access by transmitting digital data over wires of a local telephone network. Local telephone network पे कौन से हैं जो, अ, क्या करते हैं, डाटा को ट्रांसमिट करते हैं, बताइए क्या होगा। तो यहाँ पे जो डीएसएल है ना वो क्या करता है कि डी, अ, डिजिटल, अ, डाटा को ट्रांसफर करता है लोकल टेलीफोन नेटवर्क पे। मतलब जो एग्जिस्टिंग हमारी टेलीफोन लाइंस है ना, जो पहले हमारी टेलीफोन लाइन हुआ करती थी, अब तो नहीं होती टेलीफोन लाइंस, लेकिन जो पुरानी टेलीफोन लाइन है वो ऐसे ही पड़ी रहती है, उनसे हम, अ, इंटरनेट शेयरिंग कर लेते हैं। तो क्या है डीएसएल। डीएसएल, अ, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि What is required to get a DSL subscription DSL को यूज़ करने के लिए हमें क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है? तो उसके लिए हमें डीएसएल मॉडेम होनी चाहिए हमारे पास और उसका सब्सक्रिप्शन भी होना चाहिए। DSL modem and subscription modem क्या होती है? मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर जो डिजिटल को एनालॉग और एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करती है। सब्सक्रिप्शन क्या होता है? पैसे लेकर किसी भी सर्विस को खरीदना। बहुत सारी डिटेल्स मैंने आपको बता दी। ठीक है। ऑफलाइन ब्लॉग एडिटर इनमें से कौन सा नहीं है? भाई नोट को नोटिस कर लिया करो। यहाँ पे नोट लिख रहा है। कई बच्चे हैं कि नोट को नहीं देखते और जो भी इनमें से सबसे पहले ऑफलाइन ब्लॉग एडिटर दिखता है, उस पर टिक लगा देते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पे नोट नहीं पढ़ा which of these is an offline blog editor मैं ना टिक कर दिया मैंने सीधा, पहला ऑप्शन अरे अगले दो तो पढ़ लो। ठीक है तो यहाँ पे नॉट है which of these is not an offline blog editor ये भी है ऑफलाइन ये भी ऑफलाइन है, ये भी ऑफलाइन है। नहीं, ये ऑनलाइन है, ये ऑनलाइन है, ये भी ऑफलाइन है। तो ब्लॉग सम जो है वो ऑनलाइन ब्लॉग एडिटर है, यानी कि ऑनलाइन से ब्लॉग हम क्रिएट करते हैं और जो ब्लॉग डैश है विंडोज़ लाइव एडिटर को मैंने क्या है ऑफलाइन है। Dash is an unplanned event that may happen all of a sudden and may lead to unwanted or unprecedented result or outcome. जहाँ भी अनप्लान्ड इवेंट वर्ड आ जाए वहीं ही आपको एक्सीडेंट पर टिक लगा देना है। एक्सीडेंट क्या होता है? अनप्लान्ड इवेंट होता है जो कि लीड कर सकता है लॉस ऑफ़ लाइफ और प्रॉपर्टी, ठीक है। और अनप्रेसिडेंटेड रिज़ल्ट और आउटकम वही होगा, लॉस ऑफ़ लाइफ प्रॉपर्टी, ये सब है ना, अनवांटेड रिज़ल्ट आ सकते हैं इससे। अब यहाँ पे आता है सेक्शन बी। अब तक था सेक्शन ए, अब आता है सेक्शन बी। सेक्शन ए में थे हमारे objective type question, section B में है subjective type question. Objective type मतलब MCQ fill in the blanks true false, लेकिन इस बार केवल एमसीक्यूज ही आएँगे। तो सेक्शन ए में थे हमारे एमसीक्यूज और सेक्शन बी में है हमारे सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। तो मैं एक बार टाइम देख लेता हूँ। यहाँ पे देखिए आपको दिखाई दे रहा है कि सेवनटीन मिनट्स हो, हो चुकी हैं हमें, तो थोड़ा स्पीड पकड़ते हैं। देखिए, give the short term solutions for sustainable development. Sustainable development के लिए आपको शॉर्ट टर्म सॉल्यूशंस बताने हैं। देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए जो शॉर्ट टर्म सॉल्यूशंस हैं वो हैं legal deforestation and smuggling of forest resources should be stopped. भाई लीगल डिफॉरेस्टेशन स्टॉप होना चाहिए और क्या होनी चाहिए? स्मगलिंग ऑफ फॉरेस्ट रिसोर्सेज, मतलब हम चोरी छुपे फॉरेस्ट रिसोर्सेज को काट काट कर ले जा रहे हैं, पेड़ों को काट रहे हैं, ये सब बंद होना चाहिए। अब लीगल भी जो डिफॉरेस्टेशन वो भी बंद होना चाहिए और एफॉरेस्टेशन ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, पेड़ हमें लगाने चाहिए। Proper balance ought to be maintained between deforestation and of afforestation, मतलब डिफॉरेस्टेशन और एफॉरेस्टेशन के बीच में बैलेंस बनना चाहिए। बैलेंस कैसे बनेगा? जितने हम पेड़ काटे उतने ही हम लगा दें, जितने पेड़ काटे उससे ज़्यादा हम लगाएं, ठीक है। Planning and building of industrial zones to manage and process are types of wastage. देखिए हाँ हम जैसे फॉरेस्ट काट के वहाँ पे इंडस्ट्री लगा दी हमने, तो ये क्या है कि ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। या तो हमें कहीं और उसकी जगह पेड़ लगाने चाहिए। बात यहाँ पे जो मेन है वो क्या है, ट्री से रिलेटेड, हमें ट्री लगाने चाहिए। आपको तीन पॉइंट लिख दो ट्री के बारे में, बस हो गया। लेकिन ये पॉइंट आप याद कर लीजिए, मैं तो कहता हूँ उनका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जितने भी क्वेश्चंस कराए हैं सबका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, ठीक है, ले लीजिए इन, इन तीन क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक साथ। ये अब, अब आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए इन तीन क्वेश्चंस का। ओके, उम्मीद है आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है। चलिए, what is the role of entrepreneur as innovativeness? Innovativeness के रूप में एंटरप्रेन्योर क्या रोल है? Internal stress generates with the human regarding as the unreasonable manners. The internal stress is the one of more kinds. अरे भाई ये क्या है, रॉन्ग क्वेश्चन भाई, गलती से गलत क्वेश्चन आ गया है, उसका गलत आंसर है, शायद पिछले वाले सैंपल पेपर का आंसर आ गया है यहाँ पे, गलती से कुछ कुछ गड़बड़ है भाई। तो इस क्वेश्चन को छोड़ दीजिए, स्किप कर रहे हैं हम इस क्वेश्चन को, ठीक है, ये क्वेश्चन गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्योंकि यहाँ पे स्ट्रेस मैनेजमेंट का आंसर दे रखा है, क्वेश्चन है हमारा एंटरप्रेन्योरशिप का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन, इसका स्क्रीनशॉट यहाँ से हटा देना, उस स्क्रीनशॉट को डिलीट कर दो, नया स्क्रीनशॉट लो, ठीक है, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the basic principles of effective communication? Effective communication के बेसिक प्रिंसिपल्स आपको बताने हैं। तो देखिए, most basic principle of effective communication, effective that is intended message of sender and interpreted message of the receiver are one and the same. देखिए इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए क्या है कि जो रिसीवर सुनना चाहता है वही कम्युनिकेटर बताए, मतलब जो सेंडर है वो वही मैसेज भेजे जो रिसीवर सुनना चाहता है, और जो रिसीवर सुन रहा है रिसीवर वही सुने जो सेंडर कहना चाहता है। समझ रहे हो? ठीक है। Although this should be goal in communication, ये गोल भी है, it is not always achieved. हो सकता है हमेशा अचीव नहीं हो। Just set of principle need to be followed to ensure it. The most popular name of the basic principles are known as seven C's of effective communication. हमने सेवन सीज पढ़े थे इफेक्टिव कम्युनिकेशन के, अगर आपको याद हो तो, अगर वीडियो नहीं देखी है तो आप देख सकते हो। एक ही वीडियो में हमने कम्युनिकेशन स्किल्स को पूरा खत्म कर दिया था, ठीक है। चलिए पार्ट बी है यहाँ पे सब्जेक्ट स्पेसिफिक स्किल्स पे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। देखिए differentiate between primary key and foreign key. इस क्वेश्चन को मैं पहले भी एक बार करा चुका हूँ, फिर से करा रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तो प्राइमरी की और फॉरेन की में डिफरेंस बताना है आपको। प्राइमरी की क्या होती है? Unique value that identifies a row in a table, whereas a foreign key, foreign key क्या होती है? Identifies a column और set of columns in one referencing table that refers to column और set of columns in another reference table. कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप समझ लीजिए, मुझे उम्मीद है आपकी समझ में कुछ भी नहीं आया है, और आ गया तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे मेरे पास दो टेबल्स हैं, एक ये है और एक ये है। टाइम देख लेते हैं एक बार, ओहो, आठ मिनट है बस हमारे पास। देखिए तो दो टेबल है हमारे पास यहाँ पे, इसमें यहाँ पे प्राइमरी की है ये ये प्राइमरी की है, इसमें भी यहाँ पे प्राइमरी की है। तो इस, ये जो प्राइमरी की है ना, ये इसकी फॉरेन की है। क्यों? क्योंकि हमने ये दोनों टेबल की रिलेशनशिप बना दी है। जब हम रिलेशनशिप क्रिएट कर देते हैं तो ये लिंक हो जाती है आपस में। तो इसकी ये जो प्राइमरी की है, ये इसकी फॉरेन की है और ये, समझ रहे हो? और इसकी ये जो प्राइमरी की है, इस टेबल की फॉरेन की है, क्योंकि आपस में लिंक हो चुकी है। अगर आप इस टेबल में कुछ डाटा डिलीट करोगे तो इसमें भी होगा, इसमें कुछ चेंज करोगे तो इसमें भी चेंज होगा, इसमें चेंज करोगे तो इसमें भी चेंज होगा। तो मतलब दो टेबल हैं तो अगर एक की प्राइमरी की है तो वो दूसरे की फॉरेन की बन जाती है। फॉरेन का मतलब तो समझते हो ना, विदेशी। इन वन रेफरेंसिंग टेबल, जो रेफरेंस हो चुकी है table. A table can have only one primary key. हाँ, एक टेबल में केवल वन प्राइमरी की हो सकती है, लेकिन मल्टीपल फॉरेन की यूज हो सकती हैं। ठीक है, चलिए, तो ये डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। Explain arrangement and anchoring. Arrangement आपको एक्सप्लेन करना है और एंकरिंग भी आपको एक्सप्लेन करनी है। तो अरेंजमेंट क्या होता है? Refers to the placement of graphic on an imaginary vertical axis. Imaginary vertical axis create हो जाता है जब आप अरेंजमेंट करते हो। मतलब जब आप, आपने, जब आप प्रैक्टिकल करोगे तो एक बार देखना अपने लैब में जब जाओ तो जैसे ही आप किसी भी इमेज को मूव करोगे ना तो आपको यहाँ पे अपने आप एक लाइन बन जाएगी उसके पास। लाइन भी ऐसी नहीं बनती, ऐसी बनती है कुछ कुछ कट कट करके, ऐसी ऐसी लाइन बनती है कुछ, है ना। तो ये लाइन क्या है कि ये जैसे आप इमेज को मूव करोगे वो इस लाइन के हिसाब से वर्टिकल एक्सिस बन जाता है एक ये, और उसके हिसाब से ये मूव करती है इधर उधर। तो यही क्या है कि ये अरेंजमेंट है, ग्राफिक्स को आप स्टैक करते हैं ना, मतलब अरेंज करते हो ग्राफिक्स को टेक्स्ट से रिलेशन में, relative to text, relative to text जब आप ग्राफिक्स को अरेंज करते हो उसी को क्या कहते हैं हम, अरेंजमेंट। और किसकी मदद से होता है? वर्टिकल एक्सिस की मदद से। एग्जाम में आएगा तो वर्टिकल एक्सिस लिखना इंपॉर्टेंट है, लिखना पड़ेगा। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पे एंकरिंग क्या होता है। A N C H O R I N G, anchoring. Anchoring नहीं होता, एंचोरिंग नहीं होता, anchoring. Anchoring refers to the reference point for the graphics. Graphics का रेफरेंस पॉइंट। मान लीजिए मैं यहाँ पे एक इमेज लगा रहा हूँ, तो ये क्या है मतलब, और तो इसका कोई ना कोई एंकर पॉइंट होगा। मतलब मैं रेफरेंस टू, मैं अगर क्या कर दूँ, पैराग्राफ कर दूँ तो इसका एंकर पॉइंट यहाँ बन जाएगा। रेफरेंस टू पेज कर दूँ तो एंकर पॉइंट यहाँ बन जाएगा, यहाँ बन जाएगा anchor point. Reference to text कर दूँ तो यहाँ किसी इस वाले टेक्स्ट पे मेरा एंकर पॉइंट बन जाएगा। तो एंकर, एंकरिंग क्या होता है? Position of graphics relative to text, reference point of graphics. This point could be page हो सकता है, फ्रेम हो सकता है, ऑब्जेक्ट जहाँ पे भी ऑब्जेक्ट है उसका रेफरेंस पॉइंट, पैराग्राफ हो सकता है, या फिर करेक्टर भी इसका रेफरेंस पॉइंट हो सकता है। Image always has an anchor point. हर एक इमेज का अपना अपना एंकर पॉइंट होता है।
चलिए एंकरिंग भी हो गया, एक और बार मैं टाइम देखता हूँ, ओहो पाँच minute. How can we record a macro, macro को हम कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं? तो स्टेप्स वाला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए समझिए। पहली बार कोई स्टेप वाला क्वेश्चन करा रहा हूँ। नई स्प्रेडशीट ओपन करनी है, उसमें कोई भी नंबर वगैरह डाटा वगैरह डाल दीजिए, फिर उस रेंज को सेलेक्ट कीजिए, फिर टूल्स पे जाइए, मैक्रोज पे क्लिक कीजिए, फिर रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक कीजिए। उससे क्या हुआ कि जो मैक्रो रिकॉर्डर है वो स्टार्ट हो जाएगा, रिकॉर्ड मैक्रो डायलॉग जो है वो डिस्प्ले हो जाएगा स्टॉप रिकॉर्डिंग बटन से। नहीं समझ में आया क्या? देखिए हमने नई वर्कशीट ओपन की, उसमें कोई भी डाटा डाली, फिर हमने वो रेंज सेलेक्ट कर ली, ठीक है, वो हमने रेंज सेलेक्ट कर ली जिसमें कि हमारा जो डाटा है वो डाला हुआ है। फिर हमें गया टूल्स वाली मेनू पे, टूल्स मेनू में मुझे मैक्रो सब मेनू मिली, टूल्स मेनू में मैक्रो सब मेनू मिली, उस पर मैंने रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक कर दिया। फिर उसके बाद क्या हुआ कि मेरे पास एक डायलॉग ओपन होगा, उसमें मैक्रो की रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी, मुझे पता चल जाएगा उसे देख कर कि मैक्रो की रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है, और उस पर एक स्टॉप रिकॉर्डिंग बटन भी मुझे दिखाई देगा, जिससे कि मैं रिकॉर्डिंग को मैक्रो की को स्टॉप कर सकूँ। तो यही था मैक्रो की बात थी ये बस। ठीक है, यहाँ पे टू एडवांटेज लिखने हैं ऑनलाइन शॉपिंग के, write any two advantages of online shopping. तो मैं तो आपको चार एडवांटेज बता दूँ, लेकिन आपको लिखने दो है क्योंकि ये टू मार्क्स का क्वेश्चन है। तो अगर किसी कस्टमर के पास टाइम नहीं है स्टोर्स को विजिट करने के लिए, customer does not have time sufficient time to visit store, इसको क्या करना पड़ेगा, फिर ऑनलाइन शॉपिंग करनी पड़ेगी, या फिर वो ऑनलाइन शॉपिंग को चूज़ कर सकता है अगर उसके पास बाहर जाने का टाइम नहीं है। या फिर एडवांटेज एक और क्या है, प्रोडक्ट और service that is not available in local market. मान लीजिए आपके आसपास किसी मार्केट में कोई भी सामान अवेलेबल नहीं है तो आप उसे ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगा सकते हो ऑनलाइन शॉपिंग से। एक और एडवांटेज देख लीजिए, मैं बताता हूँ आपको कि मान लीजिए आपके लोकल मार्केट में कोई भी सामान महँगा मिल रहा है तो वो आपको ऑनलाइन सस्ता मिल सकता है, यह भी एक एडवांटेज है ऑनलाइन शॉपिंग का। ठीक है, चलिए इंस्टेंट मैसेजिंग क्या होता है? Instant messaging, what do you mean by instant messaging? Long long answer type question है, फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, तो बड़ा लिखना पड़ेगा, कुछ कुछ तो बड़ा लिखना पड़ेगा, तो बड़ा ही लिखा है मैंने। Instant messaging I M is a form of communication over the internet that offers an instantaneous transmission of text based messages from sender to receiver. मतलब इंटरनेट की मदद से टेक्स्ट बेस्ड मैसेजेस का ट्रांसमिशन करना क्या कहलाता है? इंस्टेंट मैसेजिंग। ज़्यादातर इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, उनमें ऑप्शन भी होता है किसका, फाइल ट्रांसफ़र करने का। ज़्यादातर जो इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर होता है उसमें फाइल ट्रांसफ़र करने का करने का ऑप्शन होता है, ऑडियो चैट करने का, और वीडियो कॉलिंग करने का, कॉन्फ्रेंसिंग करने के लिए, शेयरिंग डेस्कटॉप करने के लिए ऑप्शंस होते हैं, apart from standard text chat. और उनमें स्टैंडर्ड जो टेक्स्ट चैट होता है, टेक्स्ट चैट मतलब टेक्स्ट करके हम टाइपिंग करके जो बात करते हैं, टेक्स्ट बेस्ड कम्युनिकेशन, वो ऑप्शन उनमें होता है। जैसे व्हाट्सएप है, उसमें वीडियो कॉल कर सकते हैं, ऑडियो कॉल कर सकते हैं। व्हाट्सएप में हम वीडियो कॉल कर सकते हैं, ऑडियो कॉल कर सकते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं, ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं, फाइल ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, instant messaging software is widely use for personal and commercial use. Personal के यूज़ के लिए भी हम यूज़ करते हैं और उसे कॉमर्शियल यूज़ करने, कॉमर्शियल पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि व्हाट्सएप बिजनेस, व्हाट्सएप बिजनेस नाम का भी एक ऐप है जैसे हम कॉमर्शियल यूज़ के लिए यूज़ करते हैं। अनलाइक ईमेल, ईमेल की तरह ये नहीं है, ईमेल की तरह नहीं है। Unlike email, instant messaging happens in real time, ये रियल टाइम होती है, मतलब तुरंत की तुरंत आप बात कर सकते हो। And the response from participant can be spontaneous. Some instant messaging software allows a user to view message received when they are not logged on. कुछ इंस्टेंट मैसेजिंग सॉफ्टवेयर तो वैसे होते हैं जो बिना लॉगिन के ही, बिना लॉगिन करे ही आपको क्या दिखा देते हैं, मैसेज दिखा देते हैं। These are called offline message. ये मैसेज क्या कहलाते हैं, offline message. For utilizing audio and video chat और conferencing you need to have microphone और हेडसेट और स्पीकर एंड वेब कैमराज। देखिए यहाँ पे दे रखा है कि अगर आपको video call, audio call, audio conferencing, video conferencing वगैरह करनी है तो उसके लिए आपके पास माइक्रोफोन होना चाहिए, हेडसेट होना चाहिए, स्पीकर होनी चाहिए और वेब कैमरा होना चाहिए। ठीक है, ये तो सबको पता ही है भाई, जब बिना कैमरा के कौन वीडियो कॉल कर लेगा। तो यहाँ पे इंडेंटेशन पूछी है, यहाँ पे देखिए इंडेंटेशन पूछी है वर्ड प्रोसेसर के अंदर। तो चार तरह की इंडेंटेशन होती है, left indent, right indent, first line indent और हैंगिंग इंडेंट। तो समझते हैं इनको। देखिए लेफ्ट इंडेंट क्या होता है, वो स्पेस बताता है पैराग्राफ और लेफ्ट मार्जिन के बीच में। लेफ्ट मार्जिन और पैराग्राफ के बीच में क्या बताता है, स्पेस, ये वाला स्पेस, ठीक है। लेफ्ट मार्जिन और पैराग्राफ, मतलब ये जो स्पेस है ना, इसको ये बताता है। राइट इंडेंट, राइट मार्जिन और पैराग्राफ के बीच का स्पेस, ये वाला स्पेस दिख रहा है, ठीक है। First line indent use for first line of paragraph, paragraph की फर्स्ट लाइन के लिए हम इसे यूज करते हैं। और हैंगिंग इंडेंट, जो हमारी फर्स्ट लाइन है उससे नीचे वाली लाइन के लिए हम हैंगिंग इंडेंट का यूज करते हैं। Use to define position of text lines below the line of paragraph. Paragraph की पहली लाइन से जो नीचे वाली लाइन होती है उसकी पोजीशन को डिफाइन करने के लिए यूज होता है। लास्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखना इसे। ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, एक ही क्वेश्चन आएगा ऐसा एग्जाम में, एक ही क्वेश्चन आएगा ऐसा। देखिए ऐसे समझिए, एक टेबल बनानी है आपको फ्लाइट नाम की, create a table flight with the following detail. बनानी नहीं है, कंप्यूटर नहीं मिलेगा आपको बनाने के लिए, कमांड टाइप करनी है या फिर कमांड लिखनी है। तो ये सब आपको डिटेल्स दे रखी है, इनको ध्यान में रखते हुए आपको फ्लाइट टेबल बनानी है। Flight number varchar five, destination char thirty, source char thirty, ticket number varchar ten और fare I N T, I N T मतलब इंटीजर। तो यहाँ पे मैं कमांड क्या लिखूंगा, create table flight, create table flight, flight नाम की टेबल है तो create table flight, flight number varchar five, destination char thirty, brackets का ध्यान रखना, ब्रैकेट्स का ध्यान रखना, कॉमा वगैरह का भी ध्यान रखना, यहाँ पे कॉमा लग रहा है, यहाँ पे भी कॉमा लग रहा है, ठीक है।
Source char thirty, ticket number varchar ten और फेयर I N T. और लास्ट में ब्रैकेट बंद करना मत भूलना और ये सेमी कॉलन का जो ऑप्शन होता है इसको भी लगाना मत भूलना। सेमी कॉलन होता है, पता नहीं क्या होता है, इसको क्या कहते हैं मुझे याद नहीं है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following table class and write the queries. यहाँ पे टेबल का नाम दे रखा है क्लास और एक आपको यहाँ पे क्वेरीज राइट, क्वेरीज आपको राइट करनी है या फिर लिखनी है। टेबल क्लास, टेबल का नाम क्लास है। तो यहाँ पे क्वेरी क्या है, select all the non medical stream students. यहाँ पे जो नॉन मेडिकल स्ट्रीम के स्टूडेंट्स हैं उनको सेलेक्ट करना है from the class table. Class table से नॉन मेडिकल स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करना है, all students of non medical stream. तो ऑल के लिए हम हमेशा स्टार वाले ऑप्शन का यूज़ करते हैं, स्टार वाले ऑप्शन का हम हमेशा यूज़ करते हैं किसके लिए, ऑल के लिए। तो select star from class where subject is equal to non medical, जो हमारी सब्जेक्ट है वो is equal to non medical, ठीक है। चलिए हाँ, तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, list the names that have grade A sorted by average mark. भाई जिन बच्चों की यहाँ पे ग्रेड ए हाई ए, ए आई है, जिन बच्चों की ग्रेड ए आई है उनको दिखाना है आपको, उनको सेलेक्ट करना है और सॉर्ट करना है उनको by average marks, average marks से सॉर्ट करना है। सॉर्ट मतलब असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना। तो देखिए हम क्या टाइप करेंगे, सेलेक्ट नेम फ्रॉम क्लास, एक मिनट, हाँ नेम सेलेक्ट, उन बच्चों के नाम करना है ना, लिस्ट द नेम्स, उन बच्चों के नाम बताने हैं असेंडिंग ऑर्डर में। Select name from class where grade is equal to A, grade जो है वो ए होनी चाहिए, order by average mark, order by average mark, average mark से हम ऑर्डर करें, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये Sample Paper समझ में आया होगा। एक बार फिर से टाइम देखते हैं, तैंतीस मिनट हो चुकी है, मतलब आधा घंटा से हमें तीन मिनट ज़्यादा लगी, थोड़ी बहुत बीच में बातचीत की उसमें टाइम लग गया होगा दो तीन मिनट का, तो हमने आधे घंटे के अंदर पूरा Sample Paper सॉल्व कर दिया। होप आपको ये समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमारे बहुत ही कम सब्सक्राइबर्स हैं, इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा। और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दें, क्योंकि उनका भी बोर्ड का एग्जाम है इस बार। और कोई भी बात, और कोई बात नहीं है, और हाँ कोई भी डाउट है तो कमेंट करके बता दें, वीडियो अच्छी लगी तो भी कमेंट करके बता दें, कुछ भी बता दें पर कमेंट करके ज़रूर बता दें। Okay, thank you, bye.